हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है, बहुत बहुत अभिनंदन है। और मैं आशा रानी आज शुगर वाले भाई बहनों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आई हूँ। आज मैं शुगर वालों के लिए ऐसा लड्डू लेकर आई हूँ जो उन्हें सर्दियों में अंदर से फौलाद बना देगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं शुगर वालों के लिए लड्डू लेकर आई हूँ जो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। शुगर के कारण बहुत ज़्यादा कमजोरी आ जाती है, शरीर अंदर से खोखला हो जाता है, यहाँ तक कि शरीर में अन्य बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी नहीं रहती। शुगर वालों को सर्दियों में ऐसा कुछ खाना चाहिए जो शरीर को अंदर से मजबूत बनाए और शुगर में भी नुकसान ना दे। आज ऐसा लड्डू बनाऊंगी जो शरीर को अंदर से फौलाद बना देगा और आपकी शुगर में भी कोई नुकसान नहीं देगा। यह लड्डू मैंने अनेकों बार बनाया है। इसे वो भाई बहन भी खा सकते हैं जो मीठा खाना पसंद नहीं करते, और शुगर वाले तो इसे सर्दियों में बेफिक्र होकर खा सकते हैं। लड्डू बनाने से पहले तमाम शुगर वाले भाई बहनों से विनती करती हूँ, जैसा मैं हर बार करती हूँ, कि भाई बहनों सैर जरूर करें, 45 मिनट सुबह, 45 मिनट शाम को, और अपनी जीवन शैली में बदलाव करें और अपने खान पान का ध्यान रखें, क्योंकि यह जीवन बहुत ही अनमोल है। आइए बनाते हैं शुगर वालों के लिए लड्डू। सबसे पहले सामग्री जान लेते हैं। यह देखिए 25 ग्राम बबूल का गोंद, और इसका सेवन बहुत ही फायदेमंद होता है। यह देखिए 100 ग्राम अलसी, अलसी शुगर वालों के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है। यह देखिए 50 ग्राम देसी घी गाय का, जो बहुत ही हल्का होता है और यह बहुत ही आसानी से पच जाता है। यह देखिए 50 ग्राम बादाम, 50 ग्राम काजू, इनमें से 25-25 ग्राम ये देखिए हमने ग्राइंडर करके रखे हुए हैं, और इनमें से 25-25 ग्राम यह देखिए हमने काट के रखे हुए हैं। यहाँ एक बात और बताना चाहूँगी, इस लड्डू में ना तो शुगर फ्री गोली डालें और ना ही इसमें किसी प्रकार का मीठा डालें। यह लड्डू वैसे ही खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है, क्योंकि इसमें ड्राई फ्रूट की कुदरती मिठास होती है। ये देखिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और इस घी को इसमें अच्छी तरह से लाल कर लेंगे। ये देखिए इसमें डालते हैं। यह देखिए हमारा घी एकदम लाल हो चुका है। अब यह गोंद हम मिक्सी में पीस लेते हैं। यह देखिए हमने मिक्सी में गोंद पीस कर रखा हुआ है। अब हम ये अलसी भी मिक्सी में पीस लेते हैं। देखिए अलसी को भी ऐसे मिक्सी में पीसना है। अब ये देखिए सबसे पहले हम गोंद डालते हैं। ये देखिए गरम घी में इसको ऐसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसके बाद हम अलसी डालेंगे, इसको भी अच्छी तरह से ऐसे मिला देना है। ये देखिए अभी देखिए, इसके बाद ये जो हमने काजू बादाम 25-25 ग्राम पीस के रखे हैं, इसको भी इसमें मिक्स कर देते हैं। ये देखिए, अभी देखिए 25 ग्राम बादाम जो हमने काट के रखे ये डाल देते हैं, 25 ग्राम काजू, इनको भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ये देखिए अच्छी तरह से ऐसे। और ये देखिए इसको ऐसे ही चलाते रहना, थोड़ा इसको हल्का ठंडा होने देते हैं, ज़्यादा ठंडा नहीं, थोड़ा गुनगुना होने देते हैं। यह देखिए इसको हल्का ठंडा होने के बाद, जैसे हल्का ठंडा होता है, ये देखिए गुनगुना हो चुका है। अब हम इसके लड्डू बनाते हैं। ये देखिए ऐसे थोड़ा थोड़ा उठाते हैं और लड्डू इसके ऐसे बनाते हैं। ये देखना कितनी आसानी से लड्डू बन जाता है। और प्लेट लेते हैं, ये देखिए ऐसे प्लेट में रखते हैं, ऐसे ही फटाफट फटाफट सारे लड्डू ऐसे ही बना देते हैं। ये देखिए, और ये देखिए ऐसे ही सारे बना लेने हैं। ये देखिए, ये देखिए सारे लड्डू ऐसे ही बनाने। अगर आप बच्चों के लिए लड्डू बनाते हैं तो आप उसमें मीठा डाल सकते हैं। और यह लड्डू सर्दियों में बहुत ही फायदेमंद होते हैं। यह देखिए हमारे शुगर वाले भाई बहनों के लिए सर्दियों वाले लड्डू बिल्कुल तैयार हैं, जो उन्हें अंदर से फौलाद बना देंगे। आप हर रोज एक से दो लड्डू का सेवन बेफिक्र होकर कर सकते हैं। और ध्यान रहे, शुगर वाले भाई बहन इसमें किसी भी प्रकार का मीठा न डालें। और धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल पर बने रहे। जय माता दोस्तों।